How is a major policy decision taken, ठीक है, मतलब कोई भी अगर यहाँ पर पॉलिसी बनानी है, पॉलिसी का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि हमारे देश में कोई भी नई चीज अगर यहाँ पर शुरू करनी है, है ना, या कोई भी डिसीजन यहाँ पर लेना है, किसी भी टॉपिक पर लेना है, तो वो किस तरीके से यहाँ पर लिया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर एक एग्जाम्पल आपको दिया गया है, आप इस एग्जाम्पल को समझिएगा, है ना। इस एग्जाम्पल से आपको ये समझ में आएगा कि लेजिस्लेटिव का जो यहाँ पर लेजिस्लेचर है उसका यहाँ पर क्या रोल होता है, जो एग्जीक्यूटिव होते हैं उनका क्या रोल होता है और जुडिशरी का यहाँ पर क्या रोल होता है। ये पूरा का पूरा जो एग्जाम्पल यहाँ पर आपको दिया गया है, इससे चीजें जो हैं वो अच्छी तरीके से यहाँ पर क्लियर होंगी, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे 13 अगस्त 1990 के बारे में, है ना, मतलब 13 अगस्त 1990 को यहाँ पर क्या हुआ था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, इशूड एन ऑर्डर, ठीक है, मतलब भारत सरकार जो है उसने यहाँ पर क्या किया कि उसने एक ऑर्डर जो है वो यहाँ पर इशू किया, है ना। इसको यहाँ पर क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ऑफिस मेमोरेंडम, ठीक है। ऑफिस मेमोरेंडम का मतलब कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्ट टर्म नहीं है, एक आप ये कह सकते हैं कि एक सर्कुलर जो है वो यहाँ पर रिलीज किया गया। जैसे हमारे स्कूल वगैरह में नोटिस वगैरह लगता है ना, उसी तरीके से एक नोटिस जो है वो यहाँ पर क्या किया कि भारत सरकार ने जो है वो यहाँ पर इशू किया, जिसको हम क्या बोलते हैं, उस नोटिस को जो ऑफिशियल नेम यहाँ पर दिया गया उसको हम ऑफिस मेमोरेंडम जो है वो यहाँ पर कह रहे हैं, ठीक है। The Joint Secretary and Officer in the Department of Personnel and Training in the Ministry of Personnel, Public Grievances and Pensions signed the order, ठीक है। अब इसको एक बात समझो, क्या होता है कि अलग-अलग तरीके की, जैसे हमारे देश में क्या है कि मिनिस्ट्रीज हैं अलग-अलग, है ना। जैसे आप देखोगे डिफेंस मिनिस्ट्री यहाँ पर हो गया, है ना, इसी तरीके से यहाँ पर आपका जो है फाइनेंस मिनिस्ट्री यहाँ पर हो गया, होम मिनिस्ट्री यहाँ पर हो गया। उसी तरीके से यहाँ पर क्या है कि एक आपको मिनिस्ट्री देखने को मिलेगी जिसका नाम क्या है, Ministry of Personnel, Public Grievances and Pension, ठीक है। ये मिनिस्ट्री के बारे में बात हो रही है। और उसके बाद यहाँ पर क्या करोगे, इसमें ही एक डिपार्टमेंट है जिसका नाम क्या है, पर्सनल एंड ट्रेनिंग, है ना। मतलब पूरी की पूरी अगर हम मिनिस्ट्री यहाँ पर देखेंगे तो मिनिस्ट्री क्या है कि वो आपको डिफरेंट यहाँ पर देखने को मिल रही है, लेकिन उसके अंदर एक ऑफिस यहाँ पर है जिसको बोलते हैं department of personnel and training, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पर क्या किया कि इनके जो ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं, ज्वाइंट सेक्रेटरी मतलब यहाँ पर क्या होते हैं कि जो आईएएस ऑफिसर होते हैं उस रैंक के यहाँ पर ये आपको ज्वाइंट सेक्रेटरी देखने को मिलेंगे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है वो ऑर्डर को यहाँ पर साइन किया, है ना। बहुत ध्यान से समझना कि यहाँ पर क्या हुआ है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक ऑर्डर यहाँ पर इश्यू किया, है ना, कि भाई हम लोग यहाँ पर इस तरीके का जो काम है वो यहाँ पर करने वाले हैं, है ना। और जब वो चीजें यहाँ पर इश्यू कर दी गई तो क्या होगा कि भाई उसको साइन भी करने वाला होना चाहिए ना कि भाई हाँ हम इसको यहाँ पर साइन करके जो है फाइनल जो सरकार ने यहाँ पर आदेश दिया है उसको हम यहाँ पर लागू करते हैं, ठीक है। तो ये साइन किसने किया, ज्वाइंट सेक्रेटरी जो है इन्होंने यहाँ पर इसको साइन किया। This order announced 27 percentage reservation for socially and educationally backward classes in government jobs, ठीक है। मतलब इन्होंने यहाँ पर क्या बोला कि भाई 27% का रिजर्वेशन जो है वो हमें क्या करना है कि जो भी सरकारी जॉब्स यहाँ पर होती हैं उसमें लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड करना है, है ना। मतलब ये जो पूरा का पूरा आपको ये ऑफिस मेमोरेंडम यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो कि 13 अगस्त 1990 को यहाँ पर रिलीज किया गया, इश्यू किया गया, उसमें ये बोला गया कि जो सामाजिक है ना और यहाँ पर शैक्षिक रूप से, मतलब एजुकेशनली बैकवर्ड, मतलब जिनका एजुकेशन का लेवल उतना अच्छा नहीं है, है ना, जो सामाजिक रूप से बहुत पीछे है, बैकवर्ड क्लासेस हैं, उनको हम क्या करेंगे कि जो गवर्नमेंट जॉब्स है उसमें 27% का जो रिजर्वेशन है उसका प्रोविजन यहां पर लेकर आ रहे हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर जो है ये पूरा का पूरा जो यहां पर ऑफिस मेमोरेंडम है वो यहां पर रिलेटेड है कि भाई जो भी यहां पर सोशली और एजुकेशनली यहां पर बैकवर्ड क्लासेस होंगी उनको 27% का रिजर्वेशन यहां पर देना है, ठीक है। अब वो अलग अलग बात होती है कि रिजर्वेशन देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, ठीक है, उसके बारे में हम डिस्कशन नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि फिर हमारा डिस्कशन जो है वो बहुत बड़ा हो जाएगा, ठीक है। मैं आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप करवा रहा हूं अभी, उसके बाद फिर हम रिजर्वेशन के बारे में भी थोड़ा सा डिस्कशन यहां पर करेंगे, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस और सोशली बैकवर्ड क्लासेस को रिजर्वेशन यहां पर गवर्नमेंट जॉब्स में यहां पर देना है, ठीक है। अब उसके बाद इसके बारे में अगर आप देखोगे तो इसमें क्या है कि इस पूरी की पूरी प्रोसेस को आप यहां पर समझिए, है ना। जैसे मैं यहां पर आपको किसके बारे में बताऊंगा, यहां पर एक कमीशन है जिसको बोलते हैं मंडल कमीशन, ठीक है। मंडल कमीशन क्या होता है कि इसमें कुछ लोग आपको देखने को मिलेंगे, है ना, और उस पूरे के पूरे कमीशन का जैसे क्या होता है कि ग्रुप बना दिया जाता है ना कि भाई आप लोग क्या करिए, इस टॉपिक के बारे में जो है वो थोड़ा सोचिए समझिए और देखिए कि हमको यहाँ पर किस तरीके से रिजर्वेशन वगैरह जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड करना है, ठीक है। तो अब अगर आप देखोगे तो मंडल कमीशन जो है वो यहाँ पर अपॉइंट किया गया है ना। मंडल कमीशन के बारे में आप देखेंगे तो यहां पर बोला जा रहा है कि the government of India had appointed the second backward classes commission in 1979, है ना। यहां पर क्या हुआ कि सेकंड बैकवर्ड क्लासेस जो कमीशन है, ठीक है, उनके लिए यहां पर क्या किया गया, एक कमीशन जो है वो यहां पर बिठाया गया, है ना। अब अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपसे मन में क्वेश्चन ये आ रहा होगा कि सर ये तो सेकंड है, तो फर्स्ट वाला जो है वो यहां पर कब अपॉइंट किया गया, ठीक है। तो फर्स्ट वाला जो अपॉइंट किया गया था वो किया गया था 1953 में, ठीक है। 1953 में सरकार ने फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन जो है वो यहां पर अपॉइंट किया था। इसका रीजन क्या होगा, सेम उसी तरीके का रीजन जो रीजन अभी हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अभी आपको मुझे ये बताना है कि फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन जो है उसके चेयरमैन कौन थे, है ना। जैसे सेकंड बैकवर्ड क्लास के जो चेयरमैन है वो कौन है, वो मंडल साहब आपको देखने को मिलेंगे, है ना। तो आपको ये बताना है कि फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन जो यहां पर था उसके चेयरमैन कौन थे, किनके नाम पर उस कमीशन को यहां पर जाना जाता है। अब ये जो सेकंड बैकवर्ड क्लास कमीशन था इसको हेड किसने किया था, बीपी मंडल साहब ने। आप ये फोटो में देख सकते हैं, इनका नाम क्या है, इनका नाम है Shri BP Mandal. Hence it was popularly called the Mandal commission, ठीक है। और इसी वजह से हम इसको क्या करते हैं, मंडल कमीशन के नाम से यहां पर जानते हैं।
अब इसको यहाँ पर काम क्या दिया गया, मैंने आपको बताया ना कि कोई भी कमीशन अगर यहाँ पर बैठता है, कोई भी कमेटी यहाँ पर फॉर्म की जाती है तो उसका एक टास्क होता है, है ना, कि इस टास्क के लिए हमने ये कमीशन, ये कमेटी जो है वो यहाँ पर बनाई है। तो इनको ये बोला गया था कि आप यहाँ पर क्या करिए, determine the criteria to identify the socially and educationally backward classes in India and recommend steps to be taken for their advancement. ठीक है, मतलब यहां पर यह बोला गया इनको कि आप यहां पर क्या करिए कि प्यारे भारत में, है ना, जितने भी लोग सामाजिक रूप से, है ना, या शैक्षिक रूप से यहां पर पीछे हैं, शैक्षिक मतलब एजुकेशनली बैकवर्ड और सामाजिक मतलब सोशली बैकवर्ड, तो आप उनको यहां पर क्या करो, आइडेंटिफाई करो। अलग अलग तरीके की कम्युनिटी यहां पर हो सकती है, है ना, जो इस तरीके से यहां पर पीछे होगी। तो इस कमीशन को यहां पर यह बोला गया कि आप लोग यहां पर क्या करिए कि डिटरमाइन करिए द क्राइटेरिया टू आइडेंटिफाई, मतलब कि आपको वो क्राइटेरिया यहां पर बताना है जिसकी वजह से हम उस पर्टिकुलर क्लास को जो है वो यहां पर आइडेंटिफाई करें जो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड हो। अभी क्या है कि लोग देखेंगे कि रिजर्वेशन यहां पर मिल रहा है तो सब आ जाएंगे कि है ना कि सर हम हैं सोशली एजुकेशनली बैकवर्ड, तो ऐसे सब लोगों को तो इंक्लूड नहीं किया जा सकता। रिजर्वेशन का सोल पर्पस यहां पर यह था कि ये उन लोगों को यहां पर मिलना चाहिए जिसको इनकी जरूरत है, है ना, जो इसके बिना भी यहां पर काम कर सकते हैं उनको रिजर्वेशन का फायदा नहीं मिलना चाहिए। ठीक है, मतलब पर्पस ये है इसका कि जो लोग पीछे रह गए हैं, जिनके साथ बहुत सारी यातनाएं हुई हैं, यातनाएं मतलब जिनको बहुत ज्यादा यहां पर आप ये कह सकते हैं कि दबाया गया है, है ना, उन लोगों को हमको यहां पर क्या करना है कि आगे लेकर आना है। तो इनको ये बोला गया कि आप क्राइटेरिया आइडेंटिफाई करिए कि किस तरीके से हम सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, और आप हमें यह भी बताइए, है ना, कि हम उनके एडवांसमेंट के लिए, मतलब उनको आगे बढ़ाने के लिए हम क्या-क्या चीजें कर सकते हैं, तो वो रिकमेंडेशंस जो है वो आपको यहां पर देनी है। ठीक है, तो ये इनका काम था, इसलिए मंडल कमीशन को जो है वो 1979 में यहां पर अपॉइंट किया गया था। The commission gave its report in 1980, है ना, मतलब 1979 में इनको यहां पर गठित किया गया, बनाया गया, और एक साल इन्होंने जो भी डिस्कशन वगैरह यहां पर किया, उसके बाद 1980 में जो है और इन्होंने यहां पर क्या किया कि अपनी रिपोर्ट जो है वो यहां पर पब्लिश करी, और आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने अलग-अलग तरीके की जो रिकमेंडेशंस यहां पर थी वो यहां पर दी थी। जैसे मैंने आपको फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन के बारे में बताया, उसको अपॉइंट कब किया गया था 1953 में, और उन्होंने जो अपनी रिपोर्ट यहां पर पब्लिश करी थी वो कब करी थी, वो 1955 में करी थी, है ना। क्या होता है कि अलग-अलग चीजें फाइंड करनी होती हैं, है ना, उसमें समय लग जाता है। इनको एक साल का समय लगा, इन्हें दो साल का समय लगा था लगभग। ठीक है, तो आप ये कह सकते हैं कि इस तरीके से मंडल कमीशन का अपॉइंटमेंट यहां पर होता है। अभी मंडल कमीशन ने यहां पर क्या किया कि जो भी अलग-अलग तरीके के यहां पर क्या हुआ कि रिकमेंडेशंस यहां पर दी, उनमें से एक जो हमें यहां पर डिस्कस करनी है वो ये थी कि one of these was that 27% of government jobs be reserved for the socially and educationally backward classes. मतलब इन्होंने ये बोला कि सामाजिक रूप से, ठीक है, सोशली और जो एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस हैं उनको गवर्नमेंट जॉब में जो है वो 27% का रिजर्वेशन यहां पर मिलना चाहिए। मतलब जो भी सीट्स यहां पर होंगी वो यहां पर क्या है कि उनको रिजर्व यहां पर करना है। ये किसकी रिकमेंडेशन थी? ये मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन यहां पर आपको देखने को मिलेगी। अब यहां पर क्या है, आज के टाइम पीरियड पर अगर हम देखेंगे तो 27% जो रिजर्वेशन है वो हम यहां पर लोगों को प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, मैं आज के टाइम पीरियड की जो है वो यहां पर बात कर रहा हूं।
लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि जो भी रिकमेंडेशन यहाँ पर थी, है ना, मतलब एक कमीशन आपने अपॉइंट कर दिया, कमीशन अपॉइंट करने के बाद जो है वो आपने, उन्होंने ये बोल दिया कि 27% रिजर्वेशन देना है, और आज के टाइम पीरियड पर अगर हम देखेंगे तो वो रिजर्वेशन यहाँ पर मिल भी रहा है। तो सर मतलब क्या कि कोई भी रिकमेंडेशन यहाँ पर दे देगा तो उस तरीके से कानून बन जाएगा क्या? मतलब उसको यहाँ पर क्या करेंगे कि एग्जीक्यूटिव जो है वो इसी तरीके से इंप्लीमेंट कर देंगे क्या? ये क्वेश्चन आपके मन में आ रहा होगा। तो इसका आंसर यहाँ पर ये होगा कि रिकमेंडेशंस जो है वो लॉ नहीं बनती हैं, है ना। रिकमेंडेशंस जो है वो यहाँ पर क्या होंगी, वो लॉ नहीं बनेगी। लॉ कौन बनाएगा? लॉ बनाने का पूरा का पूरा काम जो है वो संसद में बैठे लोग हैं जो यहाँ पर आपके द्वारा इलेक्ट यहाँ पर किए गए हैं, जिनको वोटिंग से आपने यहाँ पर इलेक्ट किया है, उनके पास यहाँ पर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अब यहाँ पर क्या है, तो इसका अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर यह आएगा कि सर अगर मान लीजिए कि ये रिकमेंडेशन जो है वो यहाँ पर लॉ नहीं बन रही है, है ना, तो मतलब क्या प्रोसेस हुआ? अब क्या हुआ कि जब ये रिकमेंडेशन यहाँ पर दी गई तो लोगों ने इसके ऊपर पढ़ा, है ना, समझा कि भाई मंडल कमीशन ने यहाँ पर क्या-क्या बात बताई है। तो क्या होता है कि जो रूलिंग गवर्नमेंट यहाँ पर होती है उनके ऊपर क्या होता है कि प्रेशर बनता है, है ना, कि यार अब मतलब ये रिकमेंडेशंस यहाँ पर आई है, इनके ऊपर हम थोड़ा डिस्कशन यहाँ पर करते हैं। The report and recommendations were discussed in the parliament, ठीक है। तो जो भी जब यहाँ पर ये रिपोर्ट निकल कर आई, जब सरकार के ऊपर प्रेशर यहाँ पर बना तो पार्लियामेंट में उस रिपोर्ट को रखा गया और उसके ऊपर जो है जो भी अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज के एमपीज थे, है ना, क्योंकि हम पार्लियामेंट में डिस्कशन कर रहे हैं तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो थे उन्होंने यहाँ पर इसके ऊपर डिस्कशन स्टार्ट किया। For several years many parliamentarians and parties kept demanding the implementation of the commission's recommendation, ठीक है, मतलब जो मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन थी तो अलग-अलग तरीके की जो पॉलिटिकल पार्टीज यहां पर थी, है ना, उन्होंने यहां पर क्या किया कि उन्होंने लगातार डिमांड करी कि भाई इसका इंप्लीमेंटेशन जो है वो यहां पर होना चाहिए, क्योंकि वो हो नहीं रहा था। फिर उसके बाद क्या होता है कि उसके बाद देखो मैंने आपको बताया था 1979 में इस कमीशन को गठित किया गया, इसने रिपोर्ट अपनी कब पब्लिश करी, 1980 में जो है वो पब्लिश करी, लेकिन 1989 तक अगर आप देखोगे तो रिपोर्ट की जो रिकमेंडेशंस थी उनको यहां पर इंप्लीमेंट नहीं किया गया। फिर क्या होता है कि लोकसभा इलेक्शंस यहां पर आ जाते हैं 1989 की, है ना, जब यहां पर इलेक्शन वगैरह का टाइम पीरियड होता है तो आपने देखा होगा कि चीजें क्या होती हैं कि वो जल्दी जल्दी आपको यहां पर होती हुई दिखाई देती है, ठीक है। तो सेम यहां पर हुआ, तो 1989 में लोकसभा का इलेक्शन जो है वो आपको यहां पर देखने को मिला। In this election manifesto, election manifesto का मतलब क्या होता है कि जैसे अगर आप देखोगे कि इलेक्शन मैनिफेस्टो का मतलब यहां पर यह हुआ कि जैसे जब अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, है ना, जब वो इलेक्शन में यहां पर उतरती हैं तो वो बताती है ना कि हम आपके लिए ये काम करेंगे, हम इतनी जॉब्स यहां पर क्रिएट करेंगे, हम ये डेवलपमेंट प्रोजेक्ट यहां पर चलाएंगे, हम लोग यहां पर जो फीमेल हैं, ठीक है, उनके प्रोटेक्शन के लिए, सिक्योरिटी के लिए इस तरीके के प्रोविजन करेंगे। तो वो उनका एक मैनिफेस्टो होता है। मैनिफेस्टो का मतलब यहां पर क्या है कि वो आगे चलकर यहां पर क्या काम करने वाले हैं और किस बेसिस पे वो आपके सामने जो है वो अपने वोट की डिमांड कर रहे हैं। That is all included in election manifesto. तो क्या हुआ कि उस टाइम पीरियड पर जनता दल जो थी उसके इलेक्शन मैनिफेस्टो में उन्होंने यहां पर यह प्रॉमिस किया कि अगर आप यहां पर उनको वोट देते हो और वो इलेक्शन यहां पर जीतते हैं, it would implement the Mandal commission report.
ठीक है, तो इन्होंने अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में क्या बोला कि भाई जो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस के लिए 27% रिजर्वेशन की यहाँ पर बात हो रही है, है ना, वो क्या करेंगे, अगर ये इलेक्शन जीतते हैं तो इनको यहाँ पर क्या किया जाएगा, इनको जो है वो यहाँ पर ये इसको इंप्लीमेंट करने वाले हैं। The Janata Dal did form the government after this election, मतलब जब 1989 का लोकसभा इलेक्शन हुआ तो जनता दल जो है वो यहाँ पर क्या हुई, इलेक्शन जीत गई और इन्होंने क्या कर दिया कि गवर्नमेंट जो है वो यहाँ पर फॉर्म कर दिया। Its leader VP Singh became the prime minister. ठीक है, फोटो में आप देख सकते हैं वीपी सिंह साहब, ठीक है, ये जो है ये वीपी सिंह है और ये क्या बने, ये हमारे देश के प्रधानमंत्री आपको देखने को मिले। Several development took place after that. ठीक है, जब ये प्रधानमंत्री बने, इनकी सरकार यहां पर आपको देखने को मिली तो काफी सारे डेवलपमेंट यहां पर हुए, है ना। अब यहां पर एक चीज समझिएगा, अभी मैंने आपको क्या बताया कि जब हमारे यहां पर कोई कानून बन रहा है, है ना, किसी चीज का हमारा जो है वो इंप्लीमेंटेशन यहां पर हो रहा है, तो उसकी एक प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले मंडल कमीशन अपॉइंट किया गया, उसकी रिकमेंडेशंस यहां पर आई, पार्लियामेंट में डिस्कस किया गया, लेकिन कोई चीज फाइनल नहीं हुई। फिर जनता दल ने यह बोला कि अगर हम इलेक्शन जीतेंगे तो मैं यहां पर मंडल कमीशन की जो रिकमेंडेशंस हैं उनको इंप्लीमेंट करूंगा। इलेक्शन यहां पर जीत गए और कई सारे इंपॉर्टेंट जो प्लेसेस हैं, मतलब डेवलपमेंट्स हैं, वो आपको यहां पर देखने को मिले। The President of India in his address to the parliament announce the intention of the government to implement the recommendations of the Mandal Commission, है ना। मतलब यहां पर क्या हुआ कि जब राष्ट्रपति ने, है ना, राष्ट्रपति आपको पता है कि कौन होते हैं, ठीक है, तो अब यहां पर क्या हुआ कि इन्होंने जब एड्रेस किया पार्लियामेंट को, जब भी कभी नई कोई पार्लियामेंट वगैरह यहां पर स्टार्ट होती है तो प्रेसिडेंट जो है वो उसको एड्रेस करते हैं, ठीक है। नई पार्लियामेंट के टाइम पीरियड पर प्रेसिडेंट का जो एड्रेस है वो यहां पर होता है, हर बार आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, हर साल होता है, ठीक है, जब नया साल स्टार्ट होगा तब भी यहां पर होगा और जब नई सरकार यहां पर बनेगी तब भी प्रेसिडेंट का जो एड्रेस है वो आपको देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो इन्होंने ये बोला पार्लियामेंट में प्रेसिडेंट ने ये बात यहां पर रखी कि सरकार जो अभी रूलिंग गवर्नमेंट है, जिसकी सरकार यहां पर फॉर्म हुई है, वो लोग यहां पर क्या करना चाहते हैं, मंडल कमीशन की रिकमेंडेशंस को यहां पर इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में ही यहां पर बोला था। अभी अगर उसको ये फुलफिल नहीं करेंगे तो अगली बार इलेक्शन नहीं जीतने वाले ना। प्रॉब्लम समझ में आ रही है आपको? तो इसलिए उन्होंने जो भी बोला है उसको इंप्लीमेंट करना होगा। तो प्रेसिडेंट जो कि एग्जीक्यूटिव है, है ना, वो यहां पर क्या कर रहे हैं, एग्जीक्यूटिव मतलब जो एग्जीक्यूट करते हैं, है ना। तो यहां पर क्या हुआ, उन्होंने ये बोला कि सरकार जो है वो यहां पर मंडल कमीशन की रिपोर्ट जो है वो यहां पर इंप्लीमेंट करना चाहती है, ठीक है। अब एक डेट यहां पर देखिए, 6 अगस्त 1990, है ना, 1980 में रिपोर्ट यहां पर आ गई थी। 10 साल के बाद देखोगे 1990 में, है ना, द यूनियन कैबिनेट, ठीक है, took a formal decision to implement the recommendation. Cabinet यहां पर क्या होता है कि जो मिनिस्टर्स होते हैं, है ना, ऐसे तो बहुत सारे मिनिस्टर्स यहां पर आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट यहां पर आपको जो मिनिस्टर्स देखने को मिलेंगे, जैसे home minister, defence minister, finance minister, ठीक है, फॉरेन मिनिस्टर, बहुत सारे अलग अलग तरीके के मिनिस्टर होते हैं। तो उस कैबिनेट ने यहां पर यह डिसीजन लिया है ना कि हम लोग यहां पर जो रिकमेंडेशंस हैं उनको यहां पर इंप्लीमेंट करेंगे, है ना। मतलब पहले क्या हुआ कि प्रेसिडेंट ने जो है वो यहां पर बोला कि सरकार जो है वो यहां पर क्या करना चाहती है, चीजों को इंप्लीमेंट करना चाहती है, है ना। उसके बाद फिर इसके ऊपर काम होने लगा और कैबिनेट ने डिसाइड किया 6 अगस्त 1990 को कि हम इस रिकमेंडेशन को यहां पर जो है वो फाइनल करना स्टार्ट करते हैं।
Next day prime minister VP Singh inform the parliament about this decision through a statement in both the house of parliament. ठीक है, मतलब जो दोनों हाउसेस होते हैं, ठीक है, दो हाउस कौन कौन से हो गए भाई, एक हाउस हो गया आपका लोकसभा और एक हाउस जो हो गया वो आपको देखने को मिलेगा राज्यसभा। ठीक है, तो ये दोनों चीजें आपको देखने को मिल रही हैं। तो अब यहां पर क्या है कि इन्होंने ये डिसाइड किया कि लोकसभा और राज्यसभा में जो है इन्होंने एक फॉर्मल जो है, अब कोई बड़ा डेवलपमेंट अगर होता है तो दोनों जगह पर जाकर बताया जाता है। ठीक है, लोकसभा में भी बताएंगे और राज्यसभा में भी यहां पर बताया जाएगा। तो प्राइम मिनिस्टर जी ने जब चीजें यहां पर फाइनल हो गई है ना कैबिनेट के द्वारा, ठीक है, तब यहां पर प्राइम मिनिस्टर जी ने अगले दिन जाके दोनों हाउसेस में जो है वो बात बता दी है कि हम जो है वो यहां पर चीजें जो है मंडल कमीशन की उसको यहां पर रिकमेंडेशन को इंप्लीमेंट करेंगे। The decision of the cabinet was sent to the department of personnel and training. ठीक है, जो मैंने आपको बताया था ना, याद है आपको, जब मैंने आपको पहली स्लाइड में यहां पर बताया था तब मैंने आपको बताया था कि जो department of personnel and training है, है ना, उनके जो ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं उन्होंने क्या किया था, उन्होंने यहां पर यह साइन किया था और चीजें आपको इंप्लीमेंट होती हुई दिखाई दी, है ना। तो अभी क्या हुआ है कि पार्लियामेंट में जो है वो डिसीजन यहां पर हुआ है, है ना, डिस्कशन वगैरह किया गया, उन चीजों को फाइनल किया गया और फाइनली अगर आप देखोगे तो यहां पर क्या है कि जो डिसीजन यहां पर लिया गया था कैबिनेट के द्वारा, मिनिस्टर्स का जो ग्रुप है उनके द्वारा, इसको यहां पर department of personnel and training में भेजा गया। Senior officer of the department drafted an order in line with the cabinet decision. मतलब यहां पर क्या हुआ कि जो भी कैबिनेट ने चीजें यहां पर फाइनल करी थी, जो बात यहां पर बोली थी, उसके बिहाफ में जो है एक ऑर्डर यहां पर ड्राफ्ट किया जाता है, है ना। मतलब जो जो पॉइंट बताए गए थे उनको आप यहां पर देख सकते हैं, आपके बुक में जो है वो ऑर्डर यहां पर फोटो के फॉर्म में जो है वो लगा हुआ है, उसको देखोगे ना तो उसमें चीजें सारी आपको समझ में आ जाएंगी। ठीक है, with the cabinet decision and took the ministers approval. ठीक है, जब इन्होंने पूरा का पूरा चीजें ड्राफ्ट कर ली, लिख लिया, सब कुछ फाइनल कर लिया, उसके बाद मिनिस्टर्स ने उसको देखा कि सब चीजें सही लिखी हुई है या नहीं और उनका अप्रूवल मिल गया। An officer sign the order on behalf of the union government, जो ज्वाइंट सेक्रेटरी ने यहां पर साइन किया है, है ना, उन्होंने क्या कर दिया, इसको जो है वो यहां पर साइन कर दिया। This was how O M number 360123190 was born on 13 August 1990। 6 अगस्त को जो है वो यूनियन कैबिनेट ने इसको फाइनल किया और आप ये कह सकते हैं कि फाइनली 13 अगस्त 1990 को जो है वो ऑर्डर जो है वो आपको देखने को मिलेगा, जिसकी फोटो आपके बुक में यहां पर लगी हुई है। तो आपने यहां पर यह देखा कि मैंने आपको बताया कि भाई 27% रिजर्वेशन की बात यहां पर हुई है ना, तो इसमें क्या है कि इसमें अलग-अलग तरीके के लोग हैं, है ना। मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन है, एक कमीशन यहां पर देखने को मिला, फिर पार्लियामेंट में उसके ऊपर डिस्कशन हुआ, कैबिनेट ने वो चीजें देखी कि भाई हमें इसको यहां पर फाइनल करना है, उसके बाद इसको यहां पर department of personnel and training में भेजा गया। तो आप ये देखते हैं कि कमीशन हो गया, फिर लेजिस्लेटिव ब्रांच जो लेजिस्लेचर है उसने यहां पर लेजिस्लेट किया, लेजिस्लेचर ने यहां पर करने के बाद जो है वो एग्जीक्यूटिव को यहां पर भेजा और एग्जीक्यूटिव ने फॉर्मल यहां पर जो है वो गवर्नमेंट के बिहाफ में जो है वो साइन किया और फाइनली जो है वो ऑर्डर आपको देखने को मिला। तो मतलब ये लॉन्ग प्रोसेस होती है। हमारे देश में कोई भी कानून बनता है ऐसे नहीं बन जाएगा कि बस यहां पर हमारे जो प्राइम मिनिस्टर उन्होंने साइन कर दिया और काम हो गया, है ना। इसके ऊपर एक पूरी की पूरी प्रोसेस आपको देखने को मिलेगी। अभी मैं इसको एक तो ये क्या है कि एक थोड़ा एक केस स्टडी है जो आपको यहां पर बताई गई है, केस स्टडी से आपको चीजें समझनी है और उसके आगे अगर आप देखोगे तो काफी सारी चीजें आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। ठीक है, For the next few month this was the most hotly debated issue in the country. अब यहाँ पर क्या हुआ कि रिजर्वेशन यहाँ पर हो गया, तो अब रिजर्वेशन में क्या होगा कि कुछ लोगों को जो है वो यहाँ पर अच्छा लगेगा कि चलो भाई हमारी एस्पिरेशंस जो है वो यहाँ पर फुलफिल होंगी, कुछ लोगों को बुरा लगेगा कि यार हम लोग इतने अच्छे नंबर लेकर आते हैं, हमारा रिजर्वेशन जो है उसकी वजह से यहाँ पर सिलेक्शन नहीं होता है। तो दोनों तरीके की चीजें यहाँ पर होने लग गई। तो आप ये कह सकते हैं कि अगले कई महीनों तक इसके ऊपर लोगों ने खूब डिस्कशन किया। न्यूज़पेपर में, मैगजीन वर में were full of a different views and opinion on this issue. कुछ लोग यहाँ पर इसको सपोर्ट कर रहे थे, कुछ लोग सपोर्ट नहीं कर रहे थे। तो न्यूज़पेपर, मैगजीन वगैरह में भी इसी तरीके के आर्टिकल्स आपको देखने को मिले। It led to the widespread protest and counter protest, some of which were violent. तो लोगों ने क्या किया कि जो लोग सपोर्ट कर रहे थे उनको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी, है ना, क्योंकि उनका बेनिफिट यहाँ पर होने वाला था। लेकिन जो लोग इसके अगेंस्ट में थे वो लोग क्या कर रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे। अब उनके प्रोटेस्ट को देखकर जिन लोगों को इससे लाभ हो रहा था वो लोग भी यहाँ पर ग्राउंड पर आ गए, है ना, कि हम लोग को लाभ हो रहा है, आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है। तो उन्होंने यहाँ पर क्या कर दिया, काउंटर प्रोटेस्ट यहाँ पर होने लग गई और कई जगह पर सिचुएशन जो है वो बहुत वायलेंट हो गई, है ना। वायलेंट का मतलब बहुत ज्यादा हाथापाई हो गई, मार कुटाई हो गई, है ना। इस तरीके की चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। People reacted strongly because this decision affected thousand of job opportunities, है ना। अभी यहाँ पर क्या होता था कि अभी अगर आप देखोगे तो 100 सीट है, एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूं। अब इसमें से क्या हुआ कि 27% मतलब 27 सीट जो है वो रिजर्व कर दी गई हैं, किसके लिए, सोशली और जो एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस हैं उनके लिए, है ना। मतलब अब आपके पास यहाँ पर टोटल अगर आप सीट देखोगे तो कितनी बच गई, टोटल आपके पास 73 सीट्स हैं। पहले 100 सीट के लिए कंपटीशन यहाँ पर हो रहा था, ठीक है, आप 73 के लिए होगा। अच्छा, अब इस 100 सीट में भी अगर आप देखोगे ना तो एससी और एसटी जो कम्युनिटी थी उनके लिए पहले से रिजर्वेशन पॉलिसीज थी। पिछले चैप्टर में भी मैंने आपको बताया था कि कॉन्स्टिट्यूएंसीज रिजर्व थी, लेकिन उनको रिजर्वेशन भी जॉब्स वगैरह में भी यहाँ पर प्रोवाइड किया गया था। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि जो नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पर कंपटीशन के लिए बची हुई है वो बहुत कम हो गई, है ना। तो जो लोग यहाँ पर जनरल में आपको देखने को मिलते थे जिनको किसी भी तरीके का कोई भी रिजर्वेशन यहाँ पर नहीं मिल रहा है, उनको प्रॉब्लम हुई, है ना। क्यों? क्योंकि उनके पास जो है आप ये कह सकते हैं कि बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज जो है वो यहाँ पर अफेक्ट कर रही थी, किसकी, इस डिसीजन की वजह से। Some felt that existence of inequalities among people of different caste in India necessitated job reservation, ठीक है। मतलब कुछ लोगों का यहाँ पर यह मानना था जो इस डिसीजन को यहाँ पर welcome कर रहे थे, उनका ये कह रहे थे कि भाई आज के टाइम पीरियड पर भारत में बहुत इनइक्वालिटी है, है ना, मतलब प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है, तो अगर हम उनको आगे लेकर आना चाहते हैं, हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर थे उनका भी मानना यही था, है ना, कि हमारे देश में बहुत सारे लोग जो हैं वो दबे हुए हैं, उनको अगर हम आगे लाना चाहते हैं तो उनको रिजर्वेशन यहाँ पर मिलना चाहिए। लेकिन मैं इस बात से भी बिल्कुल यहाँ पर एग्री करता हूँ कि ग्राउंड रियलिटी ये है कि जिनको रिजर्वेशन की जरूरत नहीं होती है वो भी इसका यहाँ पर बेनिफिट जो है वो उठाते हैं, है ना। ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना। जिनको लगता है कि भाई वो लोग कैपेबल हैं वो क्यों जॉब रिजर्वेशन की अपॉर्चुनिटीज यहाँ पर जो है वो अवेल कर रहे हैं, ठीक है। हमें उन लोगों को प्रोवाइड करना है जिसको इसकी सबसे ज्यादा जरूरत है, ये इसका पर्पस है, है ना। तो यहाँ पर कुछ लोगों को ये लगा जो इसका सपोर्ट कर रहे थे डिसीजन का कि हमारे समाज में पहले से इनइक्वालिटीज आपको देखने को मिल रही हैं, और जब इनइक्वालिटीज आपको देखने को मिल रही हैं तो उनको प्रमोट करने के लिए रिजर्वेशन जो है वो जॉब्स में होना जरूरी है, तभी यहाँ पर इक्वल रिप्रेजेंटेशन जो है वो आपको देखने को मिलेगा, है ना। ये बात यहाँ पर आपको बताई गई।
They felt this would give a fair opportunity to those communities who so far had not adequately been represented in the government employment. मतलब जो सरकारी जॉब वगैरह होती हैं तो इससे क्या होगा कि रिजर्वेशन जब हम देंगे तो उस पर्टिकुलर जो यहाँ पर कम्युनिटी है, है ना, क्लास के लोग जो हैं वो यहाँ पर क्या होंगे, निकल कर सामने आएंगे। तो जो सरकारी जॉब वगैरह होती है उनमें उनका एडिक्वेट, एडिक्वेट मतलब आप ये कह सकते हैं कि सफिशिएंट अमाउंट में, है ना, यहाँ पर क्या होगा कि उनका रिप्रेजेंटेशन जो है वो आपको देखने को मिलेगा। जब दूसरी तरफ अगर हम देखेंगे जो लोग इसका अपोज यहां पर कर रहे थे इस डिसीजन का, felt that this was unfair as it would deny equality of opportunity to those who did not belong to backward communities. मतलब यहां पर क्या है कि हमारे संविधान में जो है वो इक्वलिटी के बारे में बात करी गई है, है ना, कि जो भी अलग-अलग तरीके की जॉब अपॉर्चुनिटीज वगैरह होती हैं उनमें सबको यहाँ पर जो है वो हम यहाँ पर इंक्लूड करेंगे। लेकिन उनका मानना यह था कि आप तो ये इक्वलिटी वाली जो अपॉर्चुनिटी वाली बात हो रही है, है ना, कि भाई अगर कोई गवर्नमेंट जॉब यहाँ पर होगी तो उसमें इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगा। तो आपने तो क्या कर दिया, रिजर्वेशन प्रोवाइड कर दिया, तो जो लोग बैकवर्ड कम्युनिटीज से यहां पर बिलोंग नहीं करते हैं उनको रिजर्वेशन का फायदा नहीं मिलेगा। तो यहां पर क्या होता है कि इस तरीके की बात लोगों ने यहां पर करना स्टार्ट किया कि भाई ये चीज जो है वो हमारे अगेंस्ट में है, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी के बारे में बात की गई है उसके प्रोविजन के अगेंस्ट में आपको ये देखने को मिल रहा है। ठीक है, इस पॉइंट को समझना है, बहुत अच्छा पॉइंट है ये। They would be denied jobs even though they could be more qualified. मतलब यहां पर क्या है, क्योंकि अब आपने सीट्स यहां पर रिजर्व कर दी हैं तो ऐसा हो सकता है यहां पर कि अब आप लोग यहां पर ये देखना कि उनके नंबर ज्यादा आए है ना, उन्होंने पढ़ाई वगैरह ज्यादा यहां पर करी है, लेकिन क्योंकि सीट्स यहां पर रिजर्व कर दी गई हैं बैकवर्ड कम्युनिटीज के लिए और वो बैकवर्ड कम्युनिटीज से यहां पर बिलोंग नहीं करते हैं, तो अच्छे नंबर लाकर भी, ज्यादा क्वालिफाइड होकर भी उनको यहां पर क्या होगा, जॉब अपॉर्चुनिटीज जो है वो अवेल नहीं कर पाएंगे। तो ये दोनों लोगों का मत था। ठीक है, तो मैंने आपको ये बता दिया कि जो लोग इसका सपोर्ट कर रहे थे उनका क्या मत था, वो लोग क्या बोल रहे थे, क्यों सपोर्ट कर रहे थे, और जो लोग इसके अगेंस्ट में यहां पर थे वो लोग इसके अगेंस्ट में क्यों थे, उन दोनों का पॉइंट मैंने यहां पर आपको समझा दिया है ना। तो अब यहां पर क्या हुआ कि हमको एक चीज ये समझ में आ गया कि भाई मतलब इनके बीच में एक डिस्प्यूट जो है वो निकलकर सामने आ रहा है, है ना। मतलब लोग क्या कर रहे हैं कि जो ये प्रोटेस्ट वगैरह हो रही थी इन्हीं डिफरेंसेस की वजह से आपको प्रोटेस्ट देखने को मिल रही थी, है ना। प्रोटेस्ट का कारण क्या है कि डिफरेंसेस, और जब डिफरेंसेस यहां पर हमको समझ में आ गए तो हमको ये समझ में आ जाएगा कि आखिर लोग प्रोटेस्ट क्यों कर रहे थे। ठीक है, अब जब ये प्रोटेस्ट यहां पर हो रहा है तो अब इनके बीच में जो ये डिस्प्यूट निकलकर सामने आया, इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व कौन करेगा, है ना। मतलब जैसे हमारे घर में बच्चों की लड़ाई हो जाती है तो कौन रिजॉल्व करते हैं, ठीक है, पापा मम्मी जो है उसको रिजॉल्व करते हैं। ठीक है, उसी तरीके से जब हमारे देश में कोई इश्यू ऐसा यहां पर बनेगा तब यहां पर इसको रिजॉल्व करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो किसकी है, तो वो है यहां पर Supreme Court and the High Court in India settle dispute arising out of governmental decision. अगर सरकार के द्वारा यहां पर कोई डिसीजन यहां पर लिया गया है, है ना, और अगर मान लीजिए कि उसकी वजह से कोई डिस्प्यूट यहां पर क्रिएट हो रहा है, जैसा इस केस में मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन के इंप्लीमेंटेशन में जो डिस्प्यूट यहां पर निकल कर आया, तो इसको रिजॉल्व करने की जो जिम्मेदारी होगी वो कोर्ट की यहां पर होगी। देखो अब यहां पर क्या हो रहा है कि जुडिशरी भी जो है वो आपको इन्वॉल्व होता हुआ दिखाई दे रहा है। बात समझ में आ रहा है? ncert में चीजों को समझाने के लिए बहुत अच्छी लैंग्वेज में बहुत अच्छे एग्जाम्पल के साथ चीजें यहां पर दी गई हैं, है ना। मतलब ऐसे ही कोई कानून नहीं बन जाएगा, ऐसे यहाँ पर जो हमारे अलग अलग तरीके के Institutions होते हैं वो यहाँ पर नहीं बनाए गए हैं, है ना, उनके पीछे एक लॉजिक है, एक कनेक्शन है। अब देखो डिस्प्यूट यहाँ पर आ गया तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट भी हमारे देश में देखने को मिलेंगे, ताकि सरकार के द्वारा जो भी यहाँ पर अलग अलग तरीके के कोई यहाँ पर डिसीजन लिए गए हैं जिनकी वजह से डिस्प्यूट आपको देखने को मिल रहा है, उनको यहाँ पर रिजॉल्व किया जाए। Some person and association, association मतलब group of people oppose to this order filed a number of cases in the court, है ना। वो लोग क्या चले गए कि ये हमारे साथ गलत हो रहा है, उन्होंने क्या किया, केस फाइल कर दिया कहां पर, सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, जहां पर भी उनको सही लगा, ठीक है, तो उसके हिसाब से उन्होंने यहां पर केस जो है वो यहां पर फाइल कर दिए। They appeal to the court to declare the order invalid and stop its implementation. मतलब सरकार ने जो यहां पर इलेक्शन मैनिफेस्टो को अपना फुलफिल यहां पर किया है वो गलत है, है ना, क्योंकि अगर वो उसको इंप्लीमेंट नहीं करेंगे तो हो सकता है कि अगली बार इलेक्शन में हार जाए, इसलिए उन्होंने यहां पर कर दिया। तो वो कोर्ट से ये गुजारिश कर रहे हैं कि भाई कोर्ट साहब आप यहां पर ये करिए कि ये जो ऑर्डर यहां पर था इसको इनवैलिड कर दो, इनवैलिड मतलब इसकी वैलिडिटी समाप्त कर दो और इसका इंप्लीमेंटेशन जो है उसको यहां पर रोक दीजिए। इस तरीके की लोगों ने यहां पर डिमांड करी जो इसके अगेंस्ट में थे। Supreme Court of India bunched all these cases together, मतलब एक केस नहीं था, है ना, काफी सारे केसेस सेम टॉपिक पर यहां पर थे, तो उनको सबको इकट्ठा किया सुप्रीम कोर्ट ने। This case was known as the Indira Sawhney and others versus Union of India case, है ना। अब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि कोई केस है, है ना, तो उस केस में क्या होता है कि कई सारी चीजें हैं, है ना। ये Indira Sawhney versus Union of India case मतलब बहुत ही हिस्टोरिक डिसीजन यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा लिया गया था। तो क्या होते हैं कि अलग अलग तरीके के यहां पर जो केस होते हैं ना, जो भी यहां पर जैसे इंदिरा साहनी एक यहां पर आपको पर्सनैलिटी देखने को मिलेंगी, है ना, तो उनके द्वारा यहां पर जो है वो केस फाइल किया गया, सारे केसेस को इंक्लूड करके ये जो है वो केस बनाया गया जिसको बोलते हैं Indira Sawhney and others versus Union of India case. ताकि अगर मान लीजिए नाम इसलिए दे दिया जाता है ताकि यहां पर ना आगे अगर कभी उसके बारे में पढ़ना है, कुछ जानकारी इकट्ठा करनी है, तो वो चीजें यहां पर आसान हो जाएं। तो इस केस को इन्होंने यहां पर क्या बोला, जो भी यहां पर पिटीशन वगैरह यहां पर फाइल करी गई थी, पिटीशन मतलब यहां पर जो इन्होंने अपने ग्रीवियंसेस यहां पर कोर्ट को बताए थे, है ना, उन्होंने केस जो फाइल किया था उसको हम पिटीशन यहां पर कहते हैं। तो Indira Sawhney and others versus Union of India case जो है वो इसको यहां पर नाम दिया गया। अब इस केस में यहां पर क्या सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया है ना, वो हमारे लिए यहां पर इंपॉर्टेंट है। अब उस चीज को हम यहां पर समझते हैं। तो इसके लिए यहां पर क्या किया गया, इसके लिए ना यहां पर आप ये कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में एक बेंच बनाई गई है ना। बेंच का मतलब ये होता है कि कुछ जो जजेस हैं उनका एक ग्रुप यहां पर आपको इस पर्टिकुलर केस को यहां पर सुनता हुआ दिखाई देगा। तो यहां पर क्या हुआ कि सुप्रीम कोर्ट में अगर आप देखोगे तो 11 जजेस की यहां पर बेंच बनाई गई, मतलब समझ रहे हो आप, सुप्रीम कोर्ट के जज और 11 जज, है ना, इतना इंपॉर्टेंट ये इशू था कि 11 जजेस की यहां पर जो है वो बेंच बनाई गई। और बेंच का मतलब सिंपली ये होता है कि जैसे आपने देखा होगा ना कि भाई एक लोग करेंगे तो हो सकता है कि गलत हो जाए, है ना, वैसे होता नहीं है जुडिशरी के केस में, लेकिन 11 लोग जब यहां पर एक साथ डिसीजन देंगे और उनसे फिर वोटिंग करवाई जाएगी, है ना, तो क्या हो सकता है कि 11 लोग बोले कि भाई ठीक है, है ना, ये चीज सही है सरकार के द्वारा, और जीरो लोग बोले कि गलत है। ऐसा भी हो सकता है कि जीरो लोग बोले कि सरकार ने जो किया है वो मतलब सही किया है और 11 लोग बोले कि यहाँ पर गलत है। फिर ऐसा भी हो सकता है कि छह लोग बोले कि सही है, है ना, पाँच लोग बोले कि गलत है। तो इसलिए क्या होता है कि ज्यादा जजेस की यहाँ पर जो बेंच होती है बड़े-बड़े मैटर पे जो है वो यहाँ पर बनाई जाती है। तो 11 जजेस की यहाँ पर जो है सुप्रीम कोर्ट में जज बनाए गए, है ना, उनका एक ग्रुप बनाया गया कि भाई आप यहाँ पर जो भी आर्गुमेंट्स है दोनों साइड्स की, दोनों साइड्स की मतलब जो लोग इस डिसीजन को सपोर्ट कर रहे थे और जो लोग इसके अगेंस्ट में थे, ठीक है, तो वो लोग क्या करेंगे, इसकी बात सुनेंगे। बाय अ मेजोरिटी, मेजोरिटी का मतलब यहां पर यह हुआ कि आप ये वही जो मैंने आपको एग्जांपल बताया है ना, ग्यारह जीरो है ना, छह पांच सात चार, तो इधर वाले जो लोग हैं ये क्या है, ये मेजोरिटी है, और ये क्या है, ये आपको माइनॉरिटी यहां पर देखने को मिलेंगे। तो by a majority the Supreme Court जजेस इन 1992, 1992 में क्या हुआ, declare that this order of the government of India was valid, है ना, मतलब जो सरकार ने यहां पर डिसीजन यहां पर लिया है, है ना, 27% जो रिजर्वेशन यहां पर प्रोवाइड किया है, इसको सुप्रीम कोर्ट ने क्या कर दिया, वैलिड कर दिया, है ना, मतलब उन्होंने बोल दिया कि सरकार का जो डिसीजन है वो यहां पर बिल्कुल सही है। At the same time the Supreme Court asked the government to modify its original order, है ना, लेकिन साथ ही साथ यहां पर क्या कर दिया है उन्होंने, ये बोल दिया कि जो आपने ऑर्डर यहां पर रिलीज किया है इसमें कुछ मॉडिफिकेशन आप करिए, है ना, मतलब उसको वैलिड भी करार दे दिया और उसको ये भी बोल दिया कि आप इसमें कुछ मॉडिफिकेशन जो है वो यहां पर करिए। It said that well to do person among the backward classes should be excluded from the getting the benefit of reservation, है ना, इसमें यह बोल दिया गया कि भाई जो वेल टू do है, मतलब जो अपने जीवन में बहुत अच्छा कर रहे हैं, है ना, उनके पास पैसा है, अच्छी अच्छी तरीके की सुविधाएं यहां पर हैं, तो उनको आप यहां पर क्या करिए कि इस पर्टिकुलर रिजर्वेशन में जो है वो यहां पर क्या कर दो, हटा दो, है ना, केवल उन्हीं लोगों को यहां पर आप रिजर्वेशन प्रोवाइड करिए जिसको इसकी जरूरत है। वेल टू do person मतलब अपने जीवन में जो बहुत अच्छा कर रहे हैं, अलग-अलग तरीके की सुविधाएं उनके पास हैं, उनको इंक्लूड करने की यहां पर आवश्यकता नहीं है। ये मॉडिफिकेशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने किसको बोल दिया, गवर्नमेंट को करने के लिए। Accordingly, the Department of Personnel and Training issued another office of memorandum on 8 September 1993, है ना। तो अब मॉडिफिकेशन यहां पर हुआ, सरकार ने बोला ठीक है भाई हम इसको कर लेते हैं, उन्होंने मॉडिफिकेशन करके जो है वो यहां पर एग्जीक्यूटिव को दिया और एग्जीक्यूटिव ने जो है मतलब आप ये कह सकते हैं कि department of personnel and training ने एक दूसरा यहां पर ऑफिस ऑफ मेमोरेंडम जो है वो 8 सितंबर 1993 को यहां पर रिलीज किया, जिसमें जो मॉडिफिकेशंस यहां पर थे वो यहां पर कर दिए गए, है ना। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है। तो मतलब अगर आप देखोगे तो इसमें अगर आप स्टार्टिंग से देखें मंडल कमीशन, ठीक है, मंडल कमीशन यहां पर आपको देखने को मिल रहा है। उसके बाद अगर हम जाएंगे तो लेजिस्लेचर, जिसने यहां पर इसके बारे में बात किया कि भाई हमको इस तरीके की चीजें यहां पर इंप्लीमेंट करनी है। एग्जीक्यूटिव, डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल, है ना, जिसने यहां पर गवर्नमेंट के बिहाफ में यहां पर चीजों को साइन किया। उसके बाद जुडिशरी, जो जुडिशरी यहां पर है जहां पर ये केसेस वगैरह चले, ये सारे के सारे जो ऑर्गन्स आपको देखने को मिलेंगे, ये सारे के सारे इस पर्टिकुलर केस में जो है वो यहां पर इन्वॉल्व देखने को मिले। अब यही सब चीजें क्या होती हैं, यही सब चीजें जो है वो Institutions यहां पर कहलाती हैं और उनके बिहाफ पे ही हम चीजों को अब यहां पर समझेंगे।